आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी kaju makhana की रेसिपी। इसे बनाने का तरीका भी बहुत आसान है, तो चलिए इसे बनाना सीख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर एक पैन में दो मीडियम साइज़ के प्याज को बड़े बड़े चॉप्स में कट करके इसी के साथ पंद्रह से बीस काजू को पानी डाल करके इसे उबलने के लिए ढक करके रख देंगे। अब एक दूसरा पैन रखेंगे गैस पर, उसमें डालेंगे दो चम्मच तेल, गरम करेंगे और इसे इसमें हम फ्राई करेंगे एक बड़ा कटोरी भर करके मखाना। अगर इसे वज़न में नापेंगे तो ये है डेढ़ सौ ग्राम से ज़्यादा मखाने। इन्हें हमें थोड़ा सा रोस्ट कर लेना है जब तक ये थोड़ा से क्रिस्पी ना हो जाएं। तब तक के अब हम देखते हैं हमारा जो हमने प्याज और काजू को उबलने के लिए रखा था वो भी काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। तो अब इसे हम पानी से निकाल लेंगे और इसका पानी फेंक देंगे और कम्प्लीटली इसे ठंडा हो जाने देंगे। तो अब हम रखते हैं गैस पर एक कढ़ाई, इसमें दो बड़े चम्मच तेल गरम करेंगे, इसी में ज़ीरा डालेंगे और थोड़े से खड़े मसाले, इसे हम तड़का लगाएंगे। अब यहाँ पर एक बड़ा साइज़ का प्याज बारीक बारीक चॉप करके मैं यहाँ पर गोल्डन फ्राई कर लूँगी। इसे हमें फ्राई कर लेना है। ये देखिए, अब हम गैस को तब तक ही कर देंगे मीडियम टू लो फ्लेम। अब हम देख लेते हैं प्याज और काजू काफ़ी अच्छे से ठंडे हो चुके हैं और सॉफ्ट भी हो चुके हैं। तो इसका हमें एकदम बारीक पेस्ट बना लेना है। तो अब हम मिक्सी जार में इन सभी को ट्रांसफ़र करेंगे और इसे थोड़ा सा पानी डाल करके एकदम बारीक पीस लेना है। तब तक के देखेंगे हम जो कढ़ाई में हमने रखा था प्याज को ब्राउन होने के लिए काफ़ी अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, इसी के साथ कुछ सूखे मसाले, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच नमक और एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और इसी के साथ दो से तीन चम्मच पानी डाल करके इन्हें हमें खूब बढ़िया से मिला लेना है और तब तक के भून लेना है जब तक कि इसका खूब बढ़िया से कच्चापन दूर ना हो जाए और इसके मसालों के ऊपर सरफेस पे तेल ना आ जाए। ये देखिए कुछ इस तरीके से हमें भून लेना है। अब इसमें मैं यहाँ पर एक बड़े साइज़ का टमाटर पीस करके डाल दूँगी। इसे हमारा ग्रेवी भी बहुत ही ज़बरदस्त का बन जाएगा। इसी के साथ साथ ये कलर भी बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बना देता है। पिसी हुई टमाटर को अगर आप डाल करके सब्ज़ी बनाते हैं तो इसे भी हमें खूब बढ़िया से भून लेना है जब तक कि ये ये देखिए टमाटर कच्चा था तो इस तरीके से हमें भून लेना है और प्रॉपर हो जाने के बाद अब इसमें हम डाल देंगे जो हमने काजू और प्याज को पीस करके बनाया था पेस्ट, उसे डालना है और इसके बाद हमें फिर से अच्छे से मिला लेना है। इसे हमें मिलाने के बाद ही इस स्टेज पर आप चाहें तो इसमें मलाई या फिर दही भी यूज़ कर सकते हैं या फिर क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर इसी तरीके से खूब बढ़िया से भून लूँगी और यहाँ पर ढक करके हमें भूनना है क्योंकि जो है मसाला वो गाढ़ा है, जिसकी वजह से इसके छींटे अगर उड़ते हैं तो बहुत ज़्यादा तेज़ी से ज़ोर से लगते हैं। इन सभी मसालों को अच्छे से भूनते हुए पका लेना है। अब इसमें हम, मैंने उसी में से जो हमने उबाला था कांदे के साथ, इसी के साथ मैं यहाँ पर चार से पाँच काजू के टुकड़े निकाल ली थी। अब इसे हम मसाले में डालेंगे और इसमें एक गिलास पानी या फिर आपको जितना ग्रेवी रखनी है उस हिसाब से डाल सकते हैं। और इसी के साथ आधा चम्मच यहाँ पर काली मिर्च पाउडर और एक चम्मच गरम मसाला और इसी के साथ एक मुट्ठी भर के धनिया, हरी धनिया को काट करके इसे हम ढक करके पका लेंगे। ये देखिए, दो से तीन मिनट तक के पकाने के बाद कुछ इस तरीके से ये दिखने लगेगा। ये अभी एकदम गाढ़ा नहीं हुआ है तो इसे हम बस ऐसे ही पकाना है। अब इसमें हम डाल देंगे जो हमने मखानों को रोस्ट करके रखा है, यानी थोड़ा सा हल्का सा जो भुना था उसे, और इसी मसाले में हमें डाल देना है। ध्यान रहे कि हमेशा मखाना तभी डालें जब ग्रेवी जो है वो एकदम पानी वाली रहे, मतलब पानी उसमें अब एब्जॉर्ब करने के भर के रहे, क्योंकि ये जब सोख लेते हैं तो ये ग्रेवी बहुत गाढ़ी हो जाती है और मखाने भी सॉफ्ट हो जाते हैं। तो इस तरीके से हमें दो से तीन मिनट तक के पका लेना है। उसके बाद आप देखेंगे हमारा ये kaju makhana बन करके तैयार हो चुका है। तो इसे अब हम ढक करके तीन से चार मिनट तक के साइड में रखेंगे या फिर दस मिनट तक के रख दें। उसके बाद आप गर्मा गर्म सर्व करें। बहुत ही डिलीशियस का यह हमारा kaju makhana बन करके तैयार हो चुका है। तो आप भी ट्राई करें। कैसी लगी आपको रेसिपी प्लीज़ अपनी राय ज़रूर बताएँ कमेंट में। और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। और वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ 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 लाइक कर दें। Thank you for thank you for watching and enjoy the dish. अगर आपको रेसिपी से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन या फिर कोई सुझाव देनी हो तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताएं। ऊपर से थोड़े से हरी धनिया से गार्निश करें और एंजॉय करें।